आज हम लोग पुनः एक और नए सेट को लेकर के आ गए हैं। बिहार एसएससी और एसएससी जीडी की एग्जामिनेशन के लिए आपको कुछ सेट अभी हम करवा रहे हैं। उसी कड़ी में आज set number three Raghav classes के चैनल पर आपको उपलब्ध मिलेगा। हम अगेन इस चैनल के माध्यम से आप सभी बच्चों को Reasoning सिखाने का कोशिश कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि आपके लिए कुछ बेहतर कर पाएंगे। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन ध्यान दे करके देखिए, इसमें ये कह रहा है कि दिए गए चित्र में त्रिभुज एवं वर्ग की संख्या कितनी है। तो देखो इसमें कोई ज़्यादा फार्मूला का ज़रूरत नहीं है, लोग इसमें बहुत बेमतलब का फार्मूला आप खुद ही क्रिएट कर लीजिएगा यहाँ। जैसे देखिए हम अभी इसको बताने जा रहे हैं कि त्रिभुज और वर्ग गिनना है तो इसमें वर्ग की संख्या कम होगी। तो पहले वर्ग आप गिन लीजिए कि वर्ग देखिए जितना भी दिया हुआ है ना सब में अलग अलग है, जितना ऑप्शन है सब में वर्ग त्रिभुज भी अलग है, तो वर्ग की संख्या कम है तो वर्ग को गिनना ज़्यादा आसान होगा। तो वर्ग देखिए आप, ये देखिए ये छोटा वाला एक वर्ग लीजिए इस तरह में एक वर्ग, तो ऐसा ऐसा चार वर्ग है, एक यहाँ पर वैसा दो, यहाँ तीन, ये चार, छोटा वाला चार वर्ग हो गया और एक बड़ा वर्ग ऐसे हो गया, तो चार एक पांच वर्ग हो गया, पांच वर्ग हो गया। ये सब हुआ आपको इसके तरफ से पांच वर्ग जो आपका हुआ है वो सब का सब आपका आया है, पांचों का पांचों वर्ग। हाँ देखिए ये पांचों वर्ग आपका हुआ सीधा वाला लाइन से। अब देखिए तिरछा वाला लाइन से भी हम आपको दिखा रहे हैं, तीर पांच वर्ग हो गया सीधा वाला लाइन से, सीधा वाला लाइन का पांच यहाँ पर इंडिकेट कर दिए, लिख दिए, भूले ना। अब देखिए ये तिरछा वाला लाइन से देखिए तो ये जो पूरा आपका पूरा एक बड़ा वर्ग है, तो इसके अंदर वैसे वैसे छोटा चार वर्ग है, ये वाला ये बड़ा वर्ग हो गया, और इसके अंदर देखो एक, ये दो, तीन, छोटा वाला यहाँ तिरछा वाला, और ये चार, तो चार एक पाँच, पाँच पाँच दस वर्ग हो गए, बस दस ही वर्ग है। अब ऑप्शन में देखिए तो दस वर्ग वाला एक ही ऑप्शन है, डायरेक्ट आंसर दे दीजिए बिना त्रिभुज को गिने। लेकिन कुछ बच्चों को ऐसे लगेगा कि सर अगर त्रिभुज भी गिनना होता तब फिर हम कैसे गिनते और कैसे इसको शॉर्टकट कर पाते। तो देखो त्रिभुज गिनने के लिए हम यहाँ पर अब आपको त्रिभुज के तरफ ले चलते हैं। वर्ग दस है, आप इन चीज़ों को देख पाए पा रहे हैं। अब हम त्रिभुज की तरफ आपको ले चलते हैं। तो त्रिभुज में ध्यान दीजिए, देखो त्रिभुज कैसे गिनेंगे, गौर करिएगा। त्रिभुज गिनेंगे ऐसे, जैसे ये एक वर्ग है ना, एक वर्ग के अंदर ये चार त्रिभुज छोटा छोटा वाला, एक दो तीन चार, और चार और है ये बड़ा वाला, देखिए ये दोनों मिल करके एक, इस लाइन से इधर एक, और इसके इधर दूसरा, फिर ऐसे इस लाइन से इधर तीन, आ इधर, तो चार चार आठ वर्ग टोटल हो गया। तो देखिए पूरा गिनने का जरूरत नहीं है, ऐसे पहले ले लीजिए कि इसके अंदर टोटल आठ वर्ग हुआ इसके अंदर, और टोटल आठ वर्ग हुआ तो ऐसा ऐसा एक दो तीन चार, तो आठ गुना चार बत्तीस। ये त्रिभुज हम गिन रहे हैं अभी, वर्ग तो पहले गिन चुके हैं, वर्ग है टोटल दस, और आंसर तो उतना सही हो जाता। हम त्रिभुज को कैसे शॉर्टकट करोगे तो ये बताए, चार छोटा छोटा वाला और ये बड़ा लाइन से एक तिरछा लाइन से दोनों तरफ, फिर दूसरा तीसरा लाइन से दोनों तरफ, तो आठ वर्ग आठ त्रिभुज हो गया। आठ त्रिभुज एक में, तो ऐसा ऐसा चार ठो है, तो आठ गुना चार, आठ गुना चार अर्थात बत्तीस त्रिभुज तो ऐसे हो गया। अब देखिए बत्तीस त्रिभुज हो गया आपका टोटल छोटा वाला से। अब देखिए बड़ा वाला से आप निकालिए, जैसे ये वाला लाइन है, ये लाइन आई है यहाँ से ऊपर से पूरा नीचे तक, तो ऐसा एक त्रिभुज इधर ऊपर हो जाएगा, एक त्रिभुज नीचे हो जाएगा, आ, दो हो गया। अब फिर देखिए ये वाला बड़ा लाइन से वैसे ही लीजिए, तो एक त्रिभुज इधर हो गया और एक त्रिभुज नीचे हो गया। तो आपके लिए ये टोटल का टोटल चार त्रिभुज और हो गया, बत्तीस अब प्लस चार ले लिए ये बड़ा वाला लाइन से। अब देखिए फिर ये ये ऐसे लीजिए, ये वाला तिरछा वाला, ये ऐसा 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 वाला भी चार है किनारे किनारे, एक दो नीचे तीन इधर चार, तो बत्तीस चार छत्तीस और चार चालीस हो गया। ये चालीस आप ले लिए। अब देखिए अब अंदर वाला जो वर्ग है ना, उसके साथ ऐसा ही जो बना हुआ है वो वाला आपको निकालना है। चार ठो और होगा, ये वाला देखो यहाँ से, ये ध्यान देकर समझना, ये इस त्रिभुज को बात हम कर रहे हैं अंदर वाला लाइन से, एक हो गया बाएं, एक हो जाएगा ऐसा ही दाएं, एक हो जाएगा ऊपर, एक हो जाएगा नीचे, तो चार ठो और हो जाएगा। तो बत्तीस चार छत्तीस चार चालीस चार चौवालीस, देखो आंसर विकल्प डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, ध्यान दे करके समझिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर, दो नंबर देखो कहता है प्रथम दो आकृति जिस प्रकार संबंधित है वैसा ही संबंध तीसरी आकृति का किसके साथ है। देखो ऑप्शन में संबंध पढ़ लिए ना तो पूरा डायरेक्शन पढ़ने का जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप एप्लीकेशन शुरू कर दीजिए। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पर आपका ये ऐसे सोचो ये वाला त्रिभुज जो है ना, ये सीधा इधर इधर वाला छोर पर ऐसे चला गया है, तो इसी तरह से बनेगा, ताकि ये शीर्ष नीचे रह जाएगा, बेस ऊपर रह जाएगा। ये हो गया। और यहाँ एक ठो नया आ गया, स्क्वायर आ गया यहाँ नया। और इधर जो एक नया लाइन ऐड हुआ तो उसमें यहाँ वाला डिजाइन इधर ट्रांसफर हो गया और यहाँ भी नया आ गया। तो ऐसे ही इसमें ले जाइएगा तो देखो ये जो एरो जैसा है, तो यहाँ पहुँचने के बाद ये बिल्कुल एरो बन जाएगा, ठीक है। और ये वाला नया लाइन आएगा जिस पर कि ये वाला त्रिभुज आया हुआ रहेगा। अब ये त्रिभुज आया हुआ एक ही ठो ऑप्शन में है ही डी में, इसलिए डायरेक्ट आंसर हो गया डी, बाकी दोनों तो नया है ही उसमें। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर आपका थर्ड नंबर। ध्यान देकर के समझना, हम उम्मीद करते हैं कि आप बहुत केयर करके समझोगे तो यूट्यूब पर ही हम आपका सारा काम कर देंगे। अब देखो यहाँ पर क्या है, ये शॉर्टकट है, एक गुना दो गुना तीन का आशय है ही हेल्प मी। तो ये सब पढ़ने का आपको ज़रूरत नहीं है, जब आप बेसिक से इसको सिखाएंगे तो ये सब आसान लगेगा, क्योंकि अभी आपको एक सीरीज के रूप में हम क्वेश्चन कर रहे हैं तो यहाँ शॉर्टकट ही सिखाएंगे। जैसे यहाँ देखो क्या है, आप डायरेक्ट यहाँ पढ़िए, ये कहता है ना तीन का कोड क्या होगा, तो आप ऐसे समझो एक गुना दो गुना तीन है ही हेल्प मी, तो तीन का कोड या तो ही होगा या हेल्प होगा या मी होगा। तो ये पता कैसे चलेगा, ये अगला वाले से कॉमन मिलाइए। तो यहाँ पर देखिए दो तीन इसमें भी है, दो तीन इसमें भी है, तो ही हेल्प मी का कोई दो शब्द इसमें जरूर मिलेगा। तो देखो हेल्प और मी मिल रहा है, मतलब तीन का कोड या तो हेल्प होगा या मी होगा। अब नेक्स्ट में देखिए यहाँ पर तीन है, तो तीन के लिए इसमें हेल्प आया है, अर्थात तीन का कोड हेल्प हो गया, जो विकल्प एक में है। क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प एक। उम्मीद करते हैं आप इसको ठीक से समझे होइएगा। अब देखो ये फोर्थ नंबर क्वेश्चन, ढंग का क्वेश्चन है, इसमें बहुत ध्यान देकर के समझना। ये देखिए कैसे है, ये अंतिम वाला चार को रख दीजिए पहले, यहाँ है ना चार, अंतिम वाला चार को, और शुरू से दूसरा को रख दीजिए लास्ट में, बाकी जैसे है वैसे ही आ गया, एक तीन कंटिन्यू आ गया बीच में। तो यहाँ भी अंतिम वाला दो को पहले रखेंगे और सात को लास्ट में रखेंगे, तो हो जाएगा दो छः आठ वैसे रहेगा, सात छब्बीस सतासी हो जाएगा, जो विकल्प एक में है। क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प एक। पांचवा नंबर क्वेश्चन बहुत ध्यान दे करके सुनना, समझिएगा। देखो पांचवा कैसे है, यहाँ देखो सत्रह को अठारह सीरीज है, व्हाट के जगह पर मतलब खाली स्थान पर क्या आएगा, तो सत्रह को अठारह से देखने के बजाय आप सोलह से देखिए, तो सत्रह माइनस एक करोगे तो सोलह हो जाएगा, सोलह माइनस एक करोगे तो पंद्रह हो जाएगा, तो पंद्रह माइनस एक करिए तो चौदह हो जाएगा। आगे यही अठारह, सत्रह और सोलह के साथ भी बनता है। हालांकि आपको आंसर निकालने के लिए उसको देखने की जरूरत भी नहीं पड़ी, क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प दो। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ये छठा नंबर। देखो नॉन वर्बल का क्वेश्चन कहता है चित्र की प्रवृत्ति को चार विकल्प में से चयन करना है, मतलब यहाँ वाट के जगह पर क्या आएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन में ना आप जैसे ये देखिए ऊपर वाला दोनों चित्र को मिलाइए, तो आप ऐसा कह सकते हैं कि इस दोनों चित्र में क्या है कि अगर हम बाएं वाला दोनों मिलाइए तो आसान लगेगा आपको, उससे भी बन जाता है लेकिन इससे ज़्यादा आसान होगा। कैसे होगा कि आप सोचिए ये वाला चित्र को ना, ये बीच वाला लाइन को यहाँ से यहाँ तक संपूर्ण डिजाइन को हम क्लॉकवाइज ले जा करके अगला घर में रख दिए बस। तो ऐसे ही इसको क्लॉकवाइज ला करके अगला घर में रखिएगा तो ये लाइन ऐसे आएगा, पी जुड़ा हुआ रहेगा, एक लाइन कटा हुआ रहेगा। विकल्प दो में है, क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दो। नेक्स्ट देखिए आगे आपको छह के बाद क्वेश्चन नंबर सात में आइए। देखो सात आपका कहता है सही विकल्प चुनिए, मतलब सीरीज बनाइए। तो देखो ये ऐसे है, तीन से सात कैसे बनेगा, तो तीन गुना दो करोगे तो छः होगा और छः प्लस एक करिएगा तो सात हो गया। फिर देखो सात गुना तीन करिए तो सात तिया इक्कीस, अब प्लस दो करिए तो इक्कीस दो तेईस, तो पहले गुना दो प्लस एक, फिर गुना तीन प्लस दो, फिर गुना करिए तेईस गुना चार करिए, पहले गुना दो फिर गुना तीन तो गुना चार, तो तेईस गुना चार करिएगा चार बिरानवे हो जाएगा। और तब बिरानवे में कितना जोड़िएगा तीन, तो पंचानवे हो जाएगा। अब पंचानवे गुना पाँच करना होगा, तो ऐसे एक सौ गुना पाँच करते हैं तो पाँच सौ होता। अब पंचानवे गुना पाँच करेंगे तो उसमें पच्चीस घट जाएगा, मतलब चार सौ पचहत्तर होगा। और चार सौ पचहत्तर में प्लस चार जोड़ेंगे तो फोर सेवेंटी नाइन हो जाएगा, जो विकल्प डी में है। क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प डी।
आगे देखिए एट्थ नंबर क्वेश्चन, बहुत ध्यान दे करके समझना। एट्थ नंबर क्वेश्चन है, राधा सात किलोमीटर जैसे ही पढ़े ना पश्चिम दिशा, समझ गए कि डायरेक्शन का क्वेश्चन है। आप इस तरह से डायरेक्शन का एक डायग्राम पहले बना लीजिए, आप जानते होंगे, हम फिर भी रिपीट करेंगे। इसमें डायरेक्शन में ऊपर में नॉर्थ, नीचे साउथ, दाहिना हाथ में ईस्ट मतलब पूरब, और बायां हाथ में वेस्ट मतलब पश्चिम, नॉर्थ मतलब उत्तर, साउथ मतलब दक्षिण। क्वेश्चन बनाने की शुरुआत हमेशा इस ओरिजिन बिंदु से करिएगा। कहता है सात किलोमीटर पश्चिम दिशा में जाता है, राधा जाती है सात किलोमीटर पश्चिम, तो ऐसे एरो बनाइएगा, यहाँ से सात किलोमीटर पश्चिम दिशा में चली, इंडिकेट कर दिए। तब दाएँ मुड़ती है और तीन किलोमीटर जाती है, यहाँ से दाएँ मुड़िएगा तो ऊपर की तरफ हो जाएगा। देखो दाएँ और बाएँ अपने अनुसार लेना है, समझो आप यहाँ चल रहे हैं, आपका फेस एरो के हेड की तरफ रहता तो दाहिना हाथ इधर जाता, तीन मुड़ गए, और फिर से दाईं ओर मुड़ता है और नौ किलोमीटर जाती है। देखो यहाँ से दाएँ मुड़कर नौ चलेगी तो यहाँ तक आने पे सात आए, एक्स्ट्रा में हो जाएगा दो, इधर दो इधर सात, नौ किलोमीटर हो गया। फिर से दाएँ मुड़कर नौ किलोमीटर जाती है, तो अब वह आरंभिक बिंदु से किस दिशा में है, ध्यान रखोगे यहाँ बच्चों से गलती हो जाता है कई बार। किस दिशा में है का मतलब हुआ कि ये जगह किस दिशा में थी, इधर जाने पे उत्तर, इधर जाने पे पूरब, तो ये उत्तर पूरब हो जाएगा। अब कहता किस दिशा में जा रहा है तब पूरब होता है, यहाँ उत्तर पूरब विकल्प तीन में है, क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प तीन। नेक्स्ट नाइन्थ नंबर क्वेश्चन, ध्यान दे करके समझना। नाइन्थ नंबर में ये देखिए, देखो ये अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ध्यान देकर समझिए। अक्सर दाएँ वाला अल्फाबेट कम लोगों को याद रहता है, आप दाएँ से याद रखिए। जैसे ए है बाएँ से पहला, तो दाएँ से है छब्बीसवां जेड के तरफ से, बी है बाएँ से दूसरा, तो दाएँ से है ये पच्चीसवां, दाएँ से बी है पच्चीसवां, सी है बाएँ से तीसरा, तो दाएँ से है चौबीसवां। अब यहाँ समझिए इसका लॉजिक, सी का दाएँ से पोजीशन है चौबीस, तो चार दो छः, ऐसे नियम इसका बताया करते हैं, तब आसान लगेगा क्वेश्चन आपको कि यह है पोजिशनल ऑपरेशन, मतलब लेटर और नंबर बराबर रहे तो वो जरूर किसी न किसी तरह से पोजीशन से ऑपरेट किया हुआ है, जोड़ा हुआ है। जैसे ए का पोजीशन है दाएँ से छब्बीस, तो छः प्लस दो जोड़िएगा तो आठ, ए के बदले आठ। एम का है चौदह तो चार एक पाँच, ई का है बाईस तो दो दो चार, एल का है पंद्रह तो पाँच एक छः। तो ऐसे ही पी का दाहिने तरफ से होता है, पी का दाएँ से हो जाएगा ग्यारह तो एक एक दो, आर का दाएँ से है नौ तो रहेगा दो के बाद नौ, दो के बाद नौ सी और डी में है। आगे है ओ का दाएँ तरफ से रहेगा बारह तो दो एक तीन, तो देखो तीन तक यहाँ तक है। लास्ट एफ का दाएँ तरफ से है पोजीशन इक्कीस तो दो एक तीन हो जाएगा, अर्थात विकल्प चार क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखोगे दसवां नंबर क्वेश्चन देखिए, कहता है नीचे दिए गए भाषा की तीन स्थितियों दी गई है, चार के विपरीत कौन सी संख्या होगी। यहाँ पर क्वेश्चन है चार के विपरीत, तो इसमें नियम बताया जाता है, ध्यान से सुनिए कि आपको तीनों फिगर देखने का जरूरत भी नहीं पड़ेगा बहुत बार, ये दोनों में ही देखिए। तो देखो तीन दोनों में कॉमन है, और ये कॉमन वाला क्या है, सेम ही सरफेस पर है। अगर सिंगल कॉमन सेम सरफेस हो, टेक्निक बता रहे हैं ध्यान से सुनो, आगे भी अप्लाई करना। सिंगल कॉमन सेम सरफेस हो तब दोनों फिगर में बाकी जो शेष बचा जैसे समान सतह वाला वो अपोजिट हो जाएगा, जैसे पांच के अपोजिट में दो हो जाएगा और चार के अपोजिट में एक हो जाएगा और तीन के अपोजिट में हो जाएगा जो दोनों में दिखाई नहीं दिया अर्थात तो दो। चूंकि यहाँ चार के विपरीत पूछ रहा है तो आप आंसर दीजिएगा एक, जो विकल्प चार में है। नेक्स्ट ग्यारह नंबर क्वेश्चन में देखिए, देखो ये कैसे है, ध्यान देकर समझना। यहाँ पर आगे देखते हैं तो जैसे यहाँ देखो दूसरा पोजीशन बी है, चौथा पर बी है, यहाँ भी देखिए दूसरा पर सी है, चौथा पर सी है, मतलब यहाँ पर एक सिमिलरिटी बनता है, चूंकि सी यूज हुआ है, ए यूज हुआ, बी हुआ, तो यहाँ पर नियम बताता है किसके आगे कौन लेटर किसके पीछे कौन, उसे हिंट मिल जाता है। तो बी के बाद जैसे यहाँ बी के बाद सी है तो ऐसे ही बी के बाद हम यहाँ सी दे दिए, तो देखो ये ग्रुप बन गया ए बी सी बी। फिर देखिए यहाँ जैसे दो ठो बी था, ध्यान देखो दो और चार पर दो ठो बी, वैसे यहाँ दो ठो सी है, तो यहाँ ए दे देंगे अगर तो ए से बी तक सब आ गया और बन गया आपकी बार बी सी ए सी। तो देखो दूसरा चौथा पर सेम लेटर होता है, अब पहला तीसरा पर अलग अलग आता है ए बी सी में, A B C B, B C A C. अब देखिए फिर यहाँ पर देखेंगे बी सी ए सी के बाद यहाँ देखो सी दे दीजिए तो हो जाएगा सी ए बी ए, मतलब एक बार ए से शुरू होकर बी से शुरू होकर फिर सी से शुरू होकर सी ए बी ए, अब फिर ए बी, अब यही वाला रिपीट कर गया ए बी सी बी, तो ब्रैकेट में क्या आया C A C A C, C A C A C, अर्थात ऑप्शन फर्स्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझते जा रहे होंगे। बाकी कुछ हम देखते हैं कमिंग डेज में कुछ चैप्टर वाइज अगर कर पाए तो और लाभ हम आपको दिला पाएंगे। तो एक चैप्टर का क्वेश्चन एक साथ रख करके करेंगे तो उसका कंसेप्शन भी थोड़ा बताने का ज़्यादा अवसर मिलेगा। अब आइए क्वेश्चन नंबर बारह में A B C D E पांच मित्र है, ए की उम्र बी से दोगुनी है। देखो जैसे ही पांच मित्र पर है ना तो उम्र का ज़्यादा कम होगा, तो ये वर्टिकल अरेंजमेंट का क्वेश्चन हो गया। तो वर्टिकल अरेंजमेंट हुआ तो पांच लोग हैं तो पांच ऐसे बना दीजिए, एक दो तीन चार पांच बना दिए। पेन से पेपर पर आपको बनाना है। ए की उम्र बी की दोगुनी है, बी की दोगुनी है मतलब ए बी से ज़्यादा तो ऊपर तो है ही, बी की दुगनी, दुगनी भी आप इंडिकेट कर ही दीजिए।
कहता है सी की उम्र बी से आधी है तो सी नीचे रहेगा, मतलब बी सी से दोगुना हो गया, गुना दो। देखो तीन का तो आ गया ना क्रम। ए की उम्र ई की आधी है, ए की उम्र ई की आधी है मतलब ई ऊपर रहेगा, अर्थात ई ए का दोगुना हो गया तो चार आ गया, पांचवें बच रहा है। और सी की उम्र डी की दुगनी है, ये देखो सब दुगने वाला है, आसान हो गया क्वेश्चन। सी की उम्र डी की दुगनी है तो सबसे छोटा कौन है, तो सबसे नीचे डी आया, इसलिए सबसे छोटा हुआ डी। उम्मीद करते हैं आप ठीक से समझ रहे होइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये देखो तेरह नंबर, ये छः और चार को जोड़िए, छः चार दस और दस पाँच पंद्रह, तीनों जोड़ दीजिए, तीनों को जोड़ने पर आया पंद्रह, तब पंद्रह और गुना एक किए तो आया पंद्रह, गुना एक लिए इसलिए किए कि नीचे वाला में डायरेक्ट जोड़ने पर यहाँ नहीं है। देखिए आठ और सात, आठ और छः चौदह और चौदह सात इक्कीस होता है सेकेंड वाला में, तो इक्कीस गुना दो करिए, इक्कीस गुना तीन करिएगा, हाँ सॉरी इक्कीस गुना दो करिएगा तो इक्कीस गुना बयालीस, यहाँ देखो लास्ट वाला में बयालीस है। और ये तो पहला वाला ऊपर वाला लाइन में गुना एक, नीचे वाले लाइन में सभी के योग गुना दो, और लास्ट वाला लाइन में गुना तीन हो जाएगा, तो नौ आठ सत्रह और सत्रह प्लस छः तेईस हो जाएगा, और तेईस गुना तीन कर दीजिएगा तो सिक्सटी नाइन यहाँ आ जाएगा, जो यहाँ विकल्प एक में है। क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प एक। नेक्स्ट आइए फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, ये देखो कैसे बनाओगे कि किसी भी प्रकार से आपको इसमें एक रूपता लाना है। जैसे ऐसा भी सोच सकते थे, दस जे दसवां लेटर है तो दस दिन तेरह, तेरह अब पाँच अठारह, तो अठारह और सात ऐसे साइकिल बना देते, सीरीज बनाते हुए, तो अठारह सात पच्चीस होता, तो वाई चूंकि ऑप्शन में नहीं है तो और तो दूसरे तरीके से रिलेशन बना, सीरीज नहीं बनाते एक रिलेशन ऐसे बना सकते। देखो ये दस और ये अठारह विकर्ण तो दोनों को जोड़ दीजिए, तो अठारह और दस जोड़ने पर हुआ अट्ठाईस, तो इधर भी विकर्ण तो अट्ठाईस होना चाहिए, तो एम तेरह है तो यहाँ पंद्रहवा लेटर ओ रख लीजिए तो पंद्रह तेरह अट्ठाईस हो जाएगा, अर्थात ओ आंसर हुआ जो विकल्प एक में है। ध्यान देकर के नेक्स्ट क्वेश्चन देखोगे, फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन देखो ये कैसे है, ये है नौ का क्यूब, देख लेना आप पेपर पेन, मेरा क्लास करते रहो तो पेपर पेन जरूर रखो और साथ में काम करो।
और ये है बारह का क्यूब, तो नौ का क्यूब सात सौ उनतीस, नौ से तीन अधिक बारह का क्यूब। तो ऐसे ही यह है आठ का क्यूब, तो आठ से तीन अधिक यहाँ ग्यारह का क्यूब करिएगा तो तेरह सौ इकतीस होगा, जो विकल्प चार में है। क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प चार। नेक्स्ट देखो sixteen number question, sixteen number question में गौर करिए, ये कहता है श्रृंखला में गलत संख्या चुनना है। तो ये देखो ये क्या है, तीन का नौ है तो तीन का स्क्वायर, पच्चीस है तो पाँच का स्क्वायर, ये देखो ये है नौ का स्क्वायर इक्यासी, ये है ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस। तो यहाँ पर सात का स्क्वायर रहता तब ना सेट करता, अर्थात अड़तालीस गलत है, यहाँ उनचास होना चाहिए था। उम्मीद करते हैं आप ठीक से समझ रहे होंगे। सत्रह नंबर देखिए, सत्रह नंबर में जो सीरीज चल रहा है तो अंठानवे से बहत्तर माइनस, इसमें भी गलत चुनना है आपको, तो अंठानवे से बहत्तर में ना छब्बीस घटाया हुआ है। अब देखिए यहाँ क्या है, ये सीरीज के गलत चुनने का टेक्निक बताया करते हैं रेगुलर क्लास में कि यहाँ देखो यहाँ भी बीस ये घटा हुआ है और इसमें भी बीस ये घटा हुआ है, तो यहीं पे गलती है क्योंकि सब में डिफरेंसेस आते जा रहा है। तो इसका मतलब यहाँ, तो यहाँ पर पहले वाला को ना आप इस छब्बीस से शॉर्ट करते हुए बना दीजिए, जैसे पहले छब्बीस घटाए और छब्बीस के बाद यहाँ चौबीस अगर घटाते हैं, सोचो बहत्तर में अगर चौबीस बीस घटाइए, छब्बीस में अगर छः कम करते हुए बीस घटाएंगे, नहीं चौबीस घटाइए पहले, कम करेंगे तो इधर फिर सेट नहीं करेगा। तो अगर हम बी बहत्तर में बाईस घटाएंगे, चार कम करते हैं, हम बाईस घटाइए, हम कैलकुलेट करके चेक कर रहे थे कि छब्बीस से चार कम बाईस घटाएंगे तो यहाँ पचास होगा। ध्यान दीजिए बावन के जगह पर, मतलब बावन गलत है। अब देखिए सीरीज बना के बताते हैं क्यों गलत है। जैसे पहले छब्बीस में चार कम के करके बाईस बनाए, तब बाईस में चार कम करिएगा तो अठारह हो जाएगा। तो देखो यहाँ जब पचास आएगा तो पचास में अठारह घटाइएगा तो बत्तीस हो जाएगा। और फिर अठारह में चार कम करिएगा तो चौदह होगा, तो देखो बत्तीस में चौदह घटाइएगा ना तो अठारह हो जाएगा। और चौदह में चार कम एक करिएगा तो दस होगा, तो अठारह में दस घटाइए तो सेट कर जाएगा। मतलब जहाँ बावन है वहाँ पचास होना चाहिए था, अर्थात तो बावन गलत है। विकल्प दो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन, बहुत ध्यान देकर के समझना। ये देखो यहाँ पर ये सब क्वेश्चन में पूरा पढ़ने का जरूरत नहीं है, आप सीधे क्या करिए यहाँ आ जाइए। देखो भाग है तो ऊपर देखिए भाग का मतलब प्लस है, तो यहाँ पर प्लस कर देंगे, ऊपर समझाया हुआ है भाग का मतलब प्लस, तो प्लस कर दिए। फिर देखिए यहाँ गुना है तो ऊपर समझाया हुआ है गुना का मतलब माइनस, तो यहाँ माइनस करेंगे बाद में, जैसे मैथ सॉल्व करते हैं वैसे सॉल्व करेंगे। फिर देखो यहाँ प्लस है तो प्लस का मतलब भाग है, तो यहाँ भाग देंगे।
और माइनस है तो माइनस का मतलब गुना, तो यहाँ गुना कर देंगे, ठीक है। अब देखिए, अब सॉल्व करिए, जिसे सॉल्व करते हैं आप मैथ। पहले भाग का काम करेंगे तो चार आठ से चार में भाग दीजिएगा तो आधा होगा, छः गुना आधा करेंगे तो तीन हो जाएगा, मतलब यहाँ तीन घटाना है। अब इधर तीस प्लस बारह बयालीस में तीन घटाएंगे तो उनचालीस होगा, जो विकल्प एक में है। क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प एक। नेक्स्ट देखो उन्नीस नंबर क्वेश्चन, बहुत ध्यान दे करके समझना। अब देखो इसमें क्या है ना, ये क्रमशः कोड है, आर का कोड हुआ दो, ई का कोड हुआ पाँच। ये देखते आपको पता चल जाएगा कैसे, लेट में वही सब लेटर है जो यहाँ ऊपर यूज हुआ है। तो एल देखो यहाँ सेकेंड है दाएं से, तो एल के बदले सात लीजिए। ई देखो बाएं से दूसरा है तो ई के बदले पाँच लीजिए और टी के बदले छः लीजिए। तो सात सौ छप्पन विकल्प चार में है, क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प चार। बीसवां नंबर क्वेश्चन बहुत ध्यान देकर के समझिएगा। देखो ये इसमें श्रेणी क्रम में अगला यहाँ क्या होगा, तो ये देखना ऐसे है, यहाँ पर तीन का स्क्वायर है, ये पाँच का स्क्वायर है, तो यहाँ सात का स्क्वायर होना चाहिए। सीरीज बनाकर देखते हैं, यहाँ पर ऐसे देख लेंगे, ये एक का, ये तीन का, हाँ ये एक का स्क्वायर अल्टरनेट में तीन का स्क्वायर, अल्टरनेट में पाँच का स्क्वायर, अल्टरनेट में सात। अब बाकी ये एक के बाद दो, यहाँ तीन का स्क्वायर, तीन के बाद चार, चार, फिर चार के बाद चार से एक अधिक पाँच का स्क्वायर, पाँच से एक अधिक छः, छः से एक अधिक सात का स्क्वायर, अर्थात विकल्प दो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप बहुत ठीक से समझ रहे होंगे वीडियो देखने पर। ये देखिए इसमें कहता है श्रृंखला में कौन सी संख्या गलत है, गलत ही निकालना है। तो इसमें देखो जब भी इस तरह का डिफरेंसेस देखिए तो समझ जाना है कि ये डिफरेंसेस पर ही बेस्ड है। तो जैसे आठ से तेरह बनाए तो आठ में पाँच जोड़िएगा तो तेरह, तेरह से इक्कीस बनाइएगा तो तेरह में आठ जोड़िएगा तो इक्कीस हो जाएगा। और इक्कीस से बत्तीस बनाइएगा तो इक्कीस में ग्यारह जोड़िएगा तो बत्तीस। देखो सीरीज बन रहा है, पहले पाँच जोड़े, पाँच से तीन अधिक आठ, आठ से तीन अधिक ग्यारह, ग्यारह से तीन अधिक करेंगे तो चौदह जोड़ेंगे तो चार दो छः छियालीस होना चाहिए था। और फिर चौदह से तीन अधिक सत्रह जोड़िएगा तो तिरसठ आ जाएगा, छियालीस सत्रह तिरसठ, और सत्रह से तीन अधिक बीस में तिरासी आ जाएगा, अर्थात सैंतालीस गलत है, सैंतालीस की जगह पर छियालीस आता तो ये सीरीज सही होता, गलत ही चुनना था इसलिए आंसर हो गया सैंतालीस। बाईस नंबर क्वेश्चन में देखिए, यहाँ देखो जेड छब्बीस है, छब्बीस में तीन घटाइएगा तो तेईस में तीन घटाइएगा बीस, बीस में तीन घटाइएगा सत्रह, सत्रह में तीन घटाइएगा तो चौदह, तो चौदह में तीन घटाओगे तो ग्यारह होगा, जो विकल्प एक में है ग्यारहवा लेटर। ये देखिए ध्यान दे करके समझना। पचास से छियासठ कैसे बना, तो इसमें जोड़े सोलह, सोलह का मतलब चार का स्क्वायर जोड़े, ठीक है। अब देखिए यहाँ छियासठ से एक सौ छियालीस जो बनता है, तो छियासठ से एक सौ छियालीस कितना जोड़िएगा, इधर हो गया चौंतीस और उधर हो गया छियालीस, चौंतीस और छियालीस अस्सी जोड़ा हुआ है। तो देखो यहाँ सोलह जोड़े चार का स्क्वायर और फिर सोलह गुना पाँच यहाँ अस्सी जोड़े। फिर यहाँ देखिए एक सौ छियालीस से एक सौ इकहत्तर जो बना है तो इसमें पच्चीस जोड़ा हुआ है, जोड़ करके देख लेना, पेपर पेन रखा करो इसीलिए। तो पच्चीस है मतलब पाँच का स्क्वायर, तो पच्चीस का पाँच गुना एक सौ पच्चीस यहाँ जोड़ेंगे, जैसे वहाँ पाँच गुना जोड़े थे अस्सी, तो यहाँ पच्चीस का पाँच गुना एक सौ पच्चीस जोड़िएगा, तो एक सौ इकहत्तर प्लस पच्चीस जोड़ोगे तो दो सौ छियानवे आंसर हो जाएगा, जो विकल्प दो में है। क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प दो। नेक्स्ट देखिए विकल्प दो में दो सौ छियानवे है, हम यहाँ से इसको हटा दे रहे हैं तो आपको नजर आएगा, ये समझाने के लिए हमको यहीं लिखना पड़ गया था। ओके, देखो यही आपका आंसर है दो सौ छियानवे। आगे आइए, देखो ए डी का भाई है तो फिगर बनाओगे, यहाँ पर बनाए, देखो डी लिए, ए डी का भाई है तो भाई है तो समान पीढ़ी, समान पीढ़ी में एरो बाएं दाएं देना है, ये टेक्निक है। हेड पर उसको बनाइए जो है, टेल पर उसको बनाइए जिसका है, बेस में उस रिलेशन को लिखिए जो रिलेशन है। तो ए भाई है तो ए को हेड पर बनाए, ए डी का भाई है। डी बी का पिता है, डी बी का पिता है, पिता है तो एक पीढ़ी ऊपर, देखो डी पिता है तो डी हेड पर है, डी पिता है बी का, यहाँ बी दे दिए, डी बी का पिता है। बी और सी बहने हैं, बी की बहन है, बी और सी मतलब दोनों आपस में बहन है, तो यहाँ बहन लिखे, बी और सी आपस में बहने हैं, बी और सी बहने हैं। यह बताइए कि सी का ए से क्या संबंध है, तो देखो ए का ये भाई हुआ, अब भाई की ये बेटी हो गई तो भतीजी हो गई, जो विकल्प बी में है। देखो अक्सर विद्यार्थी इसमें एक गलती करता है, चूंकि क्लासेस में देखते रहते हैं कि पूछा सी का इसे क्या संबंध है, तो कितना विद्यार्थी इसमें चाचा आंसर देने के मूड में रहेगा, ए का संबंध बता देगा तो गलत हो जाएगा। ध्यान रखना, जिसका पूछा है सी का मतलब सी के बारे में बताना है, तो आंसर हो गया भतीजी, जो विकल्प बी में है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीस नंबर। देखो पच्चीस में इस तरह से सीरीज है, ये d माइनस वन करेंगे, y माइनस वन करेंगे तो x, x माइनस वन करेंगे तो ये w यहाँ हो जाएगा, पहला लेटर w। और देखो b दूसरा है, दो में दो जोड़े तो चार में दो जोड़े तो छठा लेटर F, छह में दो जोड़ेंगे तो आठवां लेटर H, W H। Option में देखिए डब्ल्यू एच एक ही ऑप्शन में है, तो लास्ट वाला आप नहीं भी देखेंगे तो काम चल जाएगा। ऐसे यहाँ माइनस है, x माइनस दो करेंगे, भी माइनस दो करेंगे, टी माइनस दो करेंगे तो आर है जो कि आ रहा है। देखिए ये 25 क्वेश्चन की यात्रा हमारी यहाँ पे पूरी होती है, लेकिन हम आपको एक इस सीरीज में कुछ बच्चों को बोले थे कि आप प्रॉब्लम बना दे, हम आपको भी बोल रहे हैं, जो भी इस वीडियो को देखेंगे उन सबों को बोल रहे हैं कि आप क्वेश्चन सॉल्व करिए दूसरे जगह से, जहां से मन करे Reasoning का क्वेश्चन सॉल्व करो। हम हैं आपको हेल्प करने के लिए। हम यूट्यूब पर इस तरह से एक सेट दे, अभी बिहार एसएससी का चलाएंगे, आप कहीं का क्वेश्चन सॉल्व करिएगा, आपको दिक्कत होगा तो हम उस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर देंगे। जैसे एक विद्यार्थी का ये भेजा हुआ क्वेश्चन है, हालांकि वो नाम नहीं भेजा, आप लोग भेजना तो अपना नाम एड्रेस वगैरह भी क्वेश्चन के साथ जोड़ देना, ताकि हम बता सकें कि विद्यार्थी कहाँ से इसको पूछा है। इस बच्चे ने तो भेजना कैसे है, तो उसके लिए एक सिस्टम बना दिए हैं। एक राघव क्लासेस का नंबर हुआ करता था पहले, सॉरी इसको एक उस नंबर को हम चालू करवाए ऑफलाइन के बाद हमने कोई काम नहीं कर रहा था तो वो बंद पड़ा था, लेकिन अब उस नंबर को चालू किए हैं, उसी नंबर पे व्हाट्सएप है। आप इस नंबर के व्हाट्सएप पर व्हाट्सएप करोगे, नंबर है व्हाट्सएप वाला nine four three one six four five seven one four. Call नहीं करोगे क्योंकि ऐसे ही बजता रह जाएगा आपका। ये कंप्यूटर लैपटॉप में व्हाट्सएप है इसका, इसलिए कॉल रिसीव नहीं हो पाएगा। तो आप इस पर केवल व्हाट्सएप करना, व्हाट्सएप करना है। क्या करना है, बस क्वेश्चन भेज देना है। क्वेश्चन का इमेज खींचिए और इस पर भेज दीजिए।
क्वेश्चन, हम उसको सॉल्व करेंगे। स्वाभाविक है कोई विद्यार्थी से अगर क्वेश्चन नहीं बना है तो वो कुछ ढंग का ही क्वेश्चन होगा, तो कोई दूसरा विद्यार्थी भी देखेगा तो लाभ होगा। तो आज भेजे गए जिस विद्यार्थी का भी ये प्रश्न है हम यहाँ सॉल्व करने जा रहे हैं। संभवतः लिखावट और जहाँ से बुक का जो बैकग्राउंड था तो लग रहा है ये बिहार एसएससी का ही क्वेश्चन होगा। कहता है छह व्यक्ति सीमा, वैभव, अजय, मनीष, तुलिका। देखो ऐसे लगता होगा कि बहुत बड़ा क्वेश्चन है, अभी आपको समझ में आएगा कि ये कितना छोटा है। ऐसे ही बहुत सारा डाटा लिखने में केवल चला जाता है। छह लोग हैं तो आपको जब पढ़ने लगेगा तो सब पूरा नाम पढ़ने का जरूरत नहीं, जिनमें ये सब अलग अलग राज्य के हैं, लेकिन ये आवश्यक नहीं किसी के में सभी छह अलग अलग खेल खेलते हैं। खेल का नाम आपको याद रहेगा नहीं, इसलिए पढ़ना नहीं है, आप सीधे बढ़ जाइए। यहाँ यहाँ तक जो है ना, ये समझिए फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा एरिया ये डाटा लिखने लिखा है केवल। यहाँ से है अनन्या का जन्म गुजरात में हुआ है। तो अब क्या करिए, सबका नाम यहाँ लिख दीजिए, जैसे सीमा है सीमा लिख दिए, आप एस फॉर सीमा भी लिख सकते हैं। वैभव है, वैभव यहाँ लिखे, ऐसे ऊपर नीचे लिख दीजिए। वैभव के बाद है अजय, अजय लिखे, अजय, ध्यान देना। मनीष, मनीषा है, मनीषा लिखे। आप वक्त में ऐसे लिखते, तुलिका है, टी फॉर तुलिका, ऐसे करके भी आप लिख सकते हो। पहली बार हम बना रहे हैं तो इसको पूरा नाम लिख दे रहे हैं, नहीं तो टी फॉर तुलिका ही लिखते हैं। अनन्या या स्पेलिंग वगैरह पर ज़्यादा ध्यान मत देना, मूल है डाटा, कोई ग्रामर हम लोग पढ़ नहीं रहे हैं। ऐसे दोनों तरफ इसमें निशान लगे, दोनों तरफ क्यों? क्योंकि ये एक तरफ खेल रखेंगे और एक तरफ राज्य रखेंगे। इधर देखो दाहिना तरफ राज्य ले लेंगे और इधर कौन सा खेल खेलता है ये हम लिख देंगे। अब देखो यहाँ से लिखता है अनन्या का जन्म गुजरात में हुआ था और वह क्रिकेट खेलती है। तो देखो अनन्या यहाँ है, गु फॉर गुजरात हो गया और ये क्रिकेट खेलती है, इंडिकेट कर दिए। आगे बोलता है अजय शतरंज और लूडो नहीं खेलता है। तो अजय के सामने देखो पॉजिटिव निगेटिव दोनों बनाना है, शतरंज और लूडो दोनों लिख करके काट दिए अजय के सामने, ना शतरंज खेलेगा ना लूडो खेलता है। आगे बोलता है जो व्यक्ति बिहार में जन्मा था वह फुटबॉल खेलता है, अलग डाटा बना दीजिए इसे, फुटबॉल वाला जो भी है वो बिहारी है, ऐसे इंडिकेट कर दिए बिहार। आगे बोलता है सीमा हॉकी खेलती है और उसका जन्म असम या मध्य प्रदेश में नहीं हुआ है। सीमा सीमा हॉकी खेलती है, सीमा के साथ खेल में आ गया हॉकी, और इसका जन्म कहता है असम या मध्य प्रदेश में नहीं हुआ। सीमा के साथ असम, असम कट जाएगा और मध्य प्रदेश भी कट जाएगा, लिख के काटना है। बस पढ़ते जाइए बनाते जाइए, देखो अपने आप आंसर आ जाएगा।
मनीषा का जन्म राजस्थान में हुआ था और वह बैडमिंटन खेलती है। मनीषा का जन्म राजस्थान, देखो यहाँ देती है राजस्थान, और वह बैडमिंटन खेलती है, बैडमिंटन हो गया। अब देखिए यहाँ पर शतरंज और लूडो कटा हुआ है अजय के सामने, तो शतरंज लूडो किसके साथ आएगा? शतरंज आएगा वैभव के साथ और लूडो आएगा तुलिका के साथ। या ठीक से सुनोगे, ये नहीं कि नहीं नहीं कर लोगे, हो सकता है कि लूडो ही रहे वैभव के साथ और शतरंज ही रहे तुलिका के साथ। तो देखो क्रिकेट हो गया, शतरंज और लूडो किसके साथ कंफ्यूजिंग है, ये क्लियर हो गया। तो अब ये जो फुटबॉल और बिहार है, ये ऐसे नाम में जाके सेट करेगा जहाँ फुटबॉल हो सके और दूसरे तरफ राज्य भी। अजय ही केवल बचता है। ये देखो, ये ये फुटबॉल नहीं खेल सकता है, लूडो शतरंज वाला, ये लूडो अजय ही बचता है। यहाँ फुटबॉल हो गया और यहाँ बिहार हो गया, बस सेट हो गया आपका डाटा। जिन बच्चों का है उम्मीद करते हैं वो ये वीडियो देखेगा और समझ जाएगा कि ये बड़ा आसान क्वेश्चन था। तो पूछता है ये कि अजय का जन्म किस राज्य में हुआ था, तो अजय का जन्म बिहार में हुआ था। क्वेश्चन का आंसर हो गया विकल्प डी। इसके साथ आज का क्लास हम लोगों का कंप्लीट होता है। कमिंग डेज में एक नई वीडियो लेकर हम आपके सामने फिर आएंगे, जिसमें बिहार एसएससी और एसएससी जीडी के प्रश्नों को रखने का कोशिश करेंगे जो आपको सपोर्ट कर सके और आपके लिए लाभप्रद हो सके। चूँकि हम रात में ये वीडियो बना रहे हैं तो हम गुड नाइट कहते हैं, लेकिन आप तो किसी भी समय देख रहे होंगे, तो हम ईश्वर से आपके बेहतर जीवन की शुभकामना करते हैं और ऐसा भगवान से प्रार्थना करते हैं कि आप जिस किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हों उसमें कम से कम Reasoning हम अपने माध्यम से ज़रूर आपके लिए आसान कर सकें और आपको ईश्वर रिजल्ट तक पहुंचा सकें, ऐसा प्रार्थना करते हुए विदा लेते हैं इस वीडियो में। कमिंग वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।